Hello everyone, welcome back. Placement series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं टीसीएस के कोडिंग क्वेश्चन के बारे में, जो कि बहुत ही बार पूछा जा चुका है और ये बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है। ठीक, चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और समझते हैं ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक, देखिए ये क्वेश्चन सितंबर के महीने में आया है 2023 में, डे वन स्लॉट नंबर वन में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक, चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए, Joseph is learning a digital logic subject which will be for his next semester. He usually try to solve unit assignment problem before the lecture. Today he got a one tricky question. The problem statement is, देखिए यहाँ तक तो कुछ नहीं था, बेसिकली कुछ भी नहीं था। अब मेन जो प्रॉब्लम है यहाँ शुरू हो रही है। यहाँ कह रहा है, देखिए, a positive integer has been given as an input, convert the decimal value to the binary representation, toggle all bits of its after the most significant bit including the most significant bit, print the positive integer value after toggling all bits। ठीक, यानी कि प्रोग्राम क्या कह रहा है, प्रॉब्लम क्या कह रहा है कि हमारे पास इंटीजर वैल्यू है, ठीक, इंटीजर वैल्यू है, उसको हम लोग कन्वर्ट करना है बाइनरी में, बट जो टेन को अगर हम लोग कन्वर्ट करेंगे बाइनरी में, कन्वर्ट करने के बाद उसको फिर हम लोग क्या करेंगे, टॉगल करेंगे। ठीक, टॉगल करने के बाद जो बाइनरी डिजिट बनेगा उसको फिर हम लोग कन्वर्ट करेंगे किसमें, हम लोग हम लोग कन्वर्ट करेंगे किसमें, नंबर यानी कि इंटीजर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, और वही हमारा क्या है, आउटपुट है, यानी कि हमारा रिजल्ट वही है। एग्जाम्पल तो हमारे पास गिवन है, एग्जाम्पल है कि हमारा इंटीजर है टेन, ठीक, टेन इंटीजर है, टेन को अगर हम लोग बाइनरी में रिप्रेजेंट करेंगे कैसे करेंगे, वन जीरो वन जीरो, ठीक, अब बाइनरी रिप्रेजेंट किया हम लोग ने, इसको टेन को हम लोग कन्वर्ट कर दिया किसमें, बाइनरी में। अब बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद ये हमारा रिजल्ट नहीं होगा। यहाँ पे एक ही चीज और बोल रहा है कि टॉगल ऑल बिट्स, यानी कि हमको टॉगल करना है। ठीक, अब इसको हमको क्या करना है, टॉगल करना है। अब इसको टॉगल करने के लिए क्या होगा, बेसिकली हम लोग इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे, यानी कि जो बीट्स होगी उसको कन्वर्ट कर देंगे। अब इसको टॉगल करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट होगा, जहां जहां वन है वो जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा, जहां जीरो है वो वन में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक, यही होगा हमारा। ठीक, ये हमारा क्या है, रिजल्ट है। अब हम लोग रिजल्ट को एज इट इज नहीं प्रिंट करेंगे, इसको फिर से कन्वर्ट करेंगे इंटीजर में। ठीक, इसको इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे। अब जीरो वन जीरो वन को इंटीजर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, आपको पता है वन टू फोर एट जो चीज होती है, देखिए फोर और वन, यानी कि जहां जहां वन है उसको ऐड कर देंगे, four plus one equal to five, और हमारा फाइव ही क्या है, हमारे पास आउटपुट है, फाइव ही हमारा क्या है, आउटपुट है। तो इसका मतलब है ये पूरा जो प्रोग्राम है, ये प्रॉब्लम है, ये कह रहा है कि हमको, हम आपको इनपुट एज अ इंटीजर देंगे, आपको सबसे पहले उसको कन्वर्ट करना है बाइनरी में, और बाइनरी में कन्वर्ट करने के बाद फिर उसको टॉगल करना है, सारी बिट्स को टॉगल करना है। सारी बिट्स को टॉगल करने के बाद जो बाइनरी आएगा हमारा, उसको हमको फिर से कन्वर्ट करना है इंटीजर में, वही हमारा क्या है, आउटपुट है। ठीक, ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगा हुआ है। मैंने ऑलरेडी इसका कोड कर रखा है python में भी और सी प्लस प्लस में है। चलिए आपको समझाते हैं ये कैसे वर्क कर रहा है। ठीक, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। चलिए अब कोड की ओर बढ़ते हैं, आप जानते हैं कोड की तरफ, ठीक। देखिए सबसे पहले कुछ नहीं करना है, दोनों ये सी प्लस प्लस का है, ये python का है, ठीक। कॉन्सेप्ट सब में एक ही लगा हुआ है, कॉन्सेप्ट सब में एक ही लगा हुआ है, ठीक। इसमें बेसिकली python में लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर लिया है, इसमें विदाउट लाइब्रेरी का इस्तेमाल करके हम लोग कर रहे हैं, ठीक। सबसे पहले सी प्लस प्लस की बात करते हैं, क्योंकि आपको अगर इसका कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आप python में ऑटोमेटिक कर लेंगे, ठीक। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, आ, हम लोग मेन फंक्शन के अंदर जाते हैं। मेन फंक्शन में देखिए लिखा हुआ है कि इंट एन, इंट एन का मतलब होता है ये डिक्लेयर करेगा एज इंटीजर, इंटीजर को डिक्लेयर कर रहा है एज इंटीजर और किस में, एन में, ठीक। एन हमारा क्या वेरिएबल है। और सीन एन का मतलब होता है कि उस रीड कर रहा है इंटीजर इनपुट को, और यूजर्स जो इनपुट देगा उसको रीड कर रहा है और स्टोर कर रहा है किसमें, एन में स्टोर कर रहा है। मेन जो कॉन्सेप्ट है ये वाला पार्ट है, ये वाला कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है उसको हम लोग तोड़ते हैं, इस लाइन को हम लोग तोड़ते हैं और समझते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम लोग इस बात बात करेंगे लॉग एन क्या कह रहा है, ठीक। ये लॉग एन का मतलब होता है बेसिकली इस पार्ट को लॉग टू बेस एन का, इसका मतलब है कि ये कंप्यूट करेगा base two logarithm of n which give the highest power of two less than और इक्वल टू एन, यानी कि ये देगा हमको हाईएस्ट पावर ऑफ टू जो कि लेस देन होगा और इक्वल टू एन होगा, ठीक। ये हो गया, मैंने इतना समझ में आ गया। उसके बाद अब बात करते हैं ओवरऑल जो रिजल्ट आएगा लॉग टू का, जो इसका जो कुछ रिजल्ट आएगा, अब इसका जो रिजल्ट आएगा उसको हम लोग इसमें डालेंगे फ्लोर में, ठीक। फ्लोर के अंदर रिजल्ट डालेंगे, यानी कि फ्लोर के अंदर क्या आ जाएगा, लॉग टू का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या मतलब हो गया, बेसिकली ये क्या कह रहा है, ये ये बेसिकली काम करेगा, ये फ्लोर का इस्तेमाल यहाँ पे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमको लार्जेस्ट इंटीजर चाहिए, not greater than log n, ठीक, यानी कि लार्जेस्ट हमको इंटीजर चाहिए जो कि not greater than, short form में लिख रहा हूँ greater than log two n, ठीक। इतना समझ में आ गया आपको, ठीक। नाउ एक स्टेप और बढ़ते हैं आगे, हम लोग अब इसको मर्ज करके करते हैं, यानी कि ये जो पार्ट है इस पार्ट को हम लोग करते हैं, माइनस एन को छोड़ रहे हैं, ठीक, माइनस एन को हम लोग अभी छोड़ रहे हैं, ठीक। इस इतना पार्ट हम लोग लेते हैं, कौन सा, वन से लेकर यहाँ तक का पार्ट लेते हैं, ठीक। अब ये चीज पार्ट क्या कह रहा है, ये बेसिकली पार्ट कह रहा है कि हम लोग यहाँ पे बिट वाइज शिफ्ट करेंगे on one by using floor floor log two n, ठीक, और प्लस एन, ठीक। इसका मतलब यह होगा कि हम लोग क्या करेंगे, एग्जाम्पल तो आप समझते हैं, ये पूरा पार्ट क्या होगा कि हम लोग परफॉर्म करेंगे left bit wise shift operation on one by using floor log n और हम लोग जो उसकी पोजीशन है प्लस वन करेंगे, ठीक। इसका मतलब हमें एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास यूजर ने इनपुट किया एन, एन हमारा कितना है टेन है, ठीक। अब इसको सबसे पहले हम लोग कन्वर्ट करेंगे इस पार्ट में लॉग एन, यानी कि इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे इसमें लॉग टू एन, एन क्या है हमारा यहाँ टेन है, ठीक। लॉग जो एन क्या है टेन है, हम लोग टेन यहाँ पे पुट किया। अब इसका हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हमारा रिजल्ट आएगा three point three two, three point three two हमारा क्या आ गया रिजल्ट आ गया, ठीक। अब इस रिजल्ट को हम लोग इसमें डालेंगे, यानी कि फ्लोर में थ्री पॉइंट थ्री टू डालेंगे। अब इसको थ्री पॉइंट थ्री डालू डालें तो हमको क्या मिल जाएगा कि लार्जेस्ट इंटीजर मिल जाएगा, जो कि not greater than log n होना चाहिए। यहाँ पे मैंने अभी बताया था। तो इसका मतलब हमारा इसका फ्लोर निकालेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक। अब थ्री आने के बाद इस पूरे पार्ट में, यानी कि इसको हम लोग यूज कर दें, अगर हम लोग इस पूरे पार्ट में यहाँ से यहाँ तक का इसमें अगर हम लोग वैल्यू पुट करें थ्री के, यानी कि थ्री सॉरी इस अगर यहाँ पे कैसे पुट करेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है सबसे पहले आ, ओके यहाँ पे है, यहाँ पे है वन जो प्रोसीड हो रहा है थ्री प्लस वन, यही चीज़ तो यहाँ पे लिखी हुई है। देखिए वन है यहाँ पे, यहाँ पे वन है, ठीक, ऑलरेडी हमने थ्री आ चुका है और ओवरऑल हमारा ये वन है, ठीक, यानी कि ये हमारा वन हो गया, ठीक। इसका रिजल्ट हमारा ऑलरेडी निकल के आ चुका है, क्या थ्री आ चुका है और प्लस वन, ठीक, यही तो है, यही चीज़ हम लोग ने हमने यहाँ पे लिखी है, यही चीज़ हमने यहाँ पे लिखी है, ठीक। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे क्या आएगा वन, और ये हमारा ऐड करके आ जाएगा फोर आ जाएगा, ठीक। अब इसको हम लोग अगर सॉल्व करेंगे तो हमारा ये क्या आ गया सिक्सटीन आ गया, ठीक। वन ये जो है वन प्रीसीडिंग है ना, बिट वाइज ऑपरेशन लगा हुआ है, लेफ्ट बिट वाइज ऑपरेशन लगा हुआ है ना, तो इसको हमारा जो रिजल्ट क्या आ गया सिक्सटीन आ जाएगा। सिक्सटीन आ गया तो सिक्सटीन को सबसे पहले हम लोग कन्वर्ट करेंगे किसमें, बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे। अगर सिक्सटीन को बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो हमारा क्या आ जाएगा answer one zero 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 zero, ये सिक्सटीन में कन्वर्ट किए हैं। अब सिक्सटीन को कन्वर्ट करने के बाद, सिक्सटीन को कन्वर्ट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक चीज और देखिए इस क्वेश्चन में, सिक्सटीन को कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पे लिखा है माइनस वन, ठीक। तो हम लोग इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे, माइनस वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे। अगर माइनस वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमको जो रिजल्ट मिलेगा क्या मिलेगा, zero one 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 one, ये हमारा क्या मिल गया, ये हमारा मिल गया आंसर मिल गया, ठीक। अब चीज यहाँ पे देखिए, इस आंसर को स्टोर कर दिया किसमें, के में स्टोर कर दिया, यानी कि ये ओवरऑल आंसर किसमें स्टोर हो गया, के में स्टोर हो गया, के में स्टोर हो गया। अब ना लास्ट लाइन देखिए, सी आउट एन, एन कितना है हमारा, एन कितना है हमारा, एन है हमारा, सॉरी एन हमारा यूजर ने इनपुट किया टेन, टेन इनपुट है टेन, ये और के की वैल्यू कितनी है zero one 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 की वैल्यू है, और इसी के हेल्प से हमारा क्या हो जाएगा, हम लोग उसको डेटा को प्रिंट कर देंगे। अब जो एन, ये जो बेसिकली क्या है, ये मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ये एन है, ये के है, ठीक। इसका मतलब हो गया ये परफॉर्म कर रहा है बिट वाइज एक्सॉर ऑपरेशन को बिटवीन एन और and sorry N and K के बीच में बिट वाइज एक्सॉर ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है। अब एक्सॉर ऑपरेशन क्या होता है वो समझते हैं सबसे पहले। एक्सॉर ऑपरेशन का मतलब है कि ईच बिट, यानी कि if the bit are same then result is zero, if the bits are different then result is one, ठीक। यानी कि जो एन का जो बिट होगी, एन की बिट क्या है, मान लीजिए मैंने अभी बताया था कि एग्जाम्पल तो देखिए, एग्जाम्पल उसमें कि उसमें एग्जाम्पल क्या था, एग्जाम्पल था इसके ऊपर वाले में क्वेश्चन में, क्वेश्चन में एग्जाम्पल देखते हैं सबसे पहले। देखिए एग्जाम्पल था यहाँ पे टेन, ठीक टेन था। मैं यहाँ आता हूँ, यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल था टेन था, ठीक, ये देखिए टेन टेन है, टेन था, और हम लोग फिर यहाँ आते हैं, ठीक, यहाँ आए और यहाँ चीज़ देखिए, इसका मतलब क्या हुआ कि टेन का जो टेन का बाइनरी क्या था यहाँ पे, टेन का बाइनरी देखिए, टेन का जो बाइनरी था क्या था यहाँ पे, जो एन का बाइनरी था वो बेसिकली हमको, क्योंकि इसको हम लोग कन्वर्ट करना है ना, कन्वर्ट किसमें करना है, प्रोग्राम में देखिए यहाँ पे लिखा था, यहाँ पे लिखा था कि हमको टॉगल करना है, तो इसको टॉगल करने का एक रास्ता क्या है, हम लोग एक्सॉर ऑपरेशन को परफॉर्म कर पाएंगे, एक्सॉर ऑपरेशन लगा लेंगे तो ये हमारा टॉगल हो गया। यानी कि जब भी हमारा, जब भी हमको सेम बिट मिलेंगे तो रिजल्ट हमारा जीरो होगा, और डिफरेंट बिट मिलेगी तो हमारा रिजल्ट वन होगा। यानी कि अगर ये देखिए वन जीरो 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 वन है, ठीक, यहाँ पे देखिए सॉरी ये जीरो था, ठीक, ये हमारा ये था, इसको हम लोग कन्वर्ट किए, इसमें एक्सॉर आया, ठीक, और इसको हम लोग टॉगल करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट होगा वो कुछ और आएगा, ठीक, वो आएगा वही हमारा क्या रिजल्ट हो जाएगा। जहाँ जीरो है डिफरेंट बिट है तो हमारा वन होगा, डिफरेंट बिट है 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 वन होगा, तो हमारा रिजल्ट ये आ जाएगा, ठीक, ये रिजल्ट हमारा आ जाएगा। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे था कि हमारा टेन था, टेन हमारा ये था, एन हमारा क्या है टेन है, ठीक, और हमारा क्या निकल के आया था बाइनरी, बाइनरी निकल के आया था कि जो टॉगल करने के बाद इसका जो बाइनरी था टेन का वन जीरो वन जीरो था, ठीक, वन जीरो वन जीरो था, ठीक, और इस के की वैल्यू कुछ निकल आएगी होगी, के की वैल्यू अगर मांगेंगे इसको हम लोग टॉगल करेंगे, टॉगल क्या करने का मतलब क्या मतलब है कि वैल्यू को हम लोग क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे किसमें, कि जहाँ जहाँ वन है, ठीक, वो जीरो हो जाएगा, जहाँ जहाँ जीरो है वो वन हो जाएगा। सेम ये कॉन्सेप्ट हम लोग ने वहाँ पे लगाया है, ठीक, और ये इसको हम लोग क्या कर देंगे फाइव, हमारा फाइव हो जाएगा। सेम कॉन्सेप्ट हम लोग ने यहाँ पे भी लगाया था, सॉरी यहाँ पे भी लास्ट में यहाँ पे भी जो एन बचा था, एन जो हमारा आया था यानी कि सिक्सटीन था, सिक्सटीन में हमारा क्या आ गया था जो टोटल करके जीरो वन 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 था, सर ये हमारा आंसर आ गया था। फिर हम लोग इसमें मूव किए थे, हमारा एन इक्वल टू के आया था, ठीक। के की वैल्यू हमारे पास ये है, एन की वैल्यू हमको ऑलरेडी हमको यूजर ने गिवन है, और हम लोग इसमें एक्सॉर ऑपरेशन को परफॉर्म करेंगे। एक्सॉर ऑपरेशन का मतलब क्या होता है, अगर सेम डिजिट आएगी तो रिजल्ट हमारा वन होगा सेम के लिए, डिफरेंट के लिए हमारा क्या होगा वन होगा। इन्हीं कॉन्सेप्ट पर हम लोग चलेंगे, हमारा रिजल्ट क्या आ जाएगा यहाँ पे आ जाएगा, हमारा आउटपुट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। और सेम चीज आप इसको python में भी कर सकते हैं। python में डायरेक्टली आप मैथ को इंपोर्ट करिए, यूजर से इनपुट मांगिए, और सेम ऑपरेशन यहाँ परफॉर्म हुआ है, सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे फ्लोर लिख के किए हैं, यहाँ पे मैथ डॉट लॉग टू करके किए हैं, ठीक। सेम चीज है, जब पी प्रिंट करेंगे तब भी एम इक्वल टू के करेंगे ये भी चीज, और यहाँ पे सी प्लस प्लस में भी जो हम लोग करेंगे लास्ट में ये करेंगे एक्सॉर ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, क्योंकि हमको बिट्स को चेंज करना है। Thank you everyone.